36 गड़ के नगर देवकर के स्थानिय सुरही नदी पर बना एनिकट इन दिनों लोग जान जोखी में डाल कर आपगुमन हेतु डूबी हुई एनिकेट को पार कर रही हैं आपको बता दे कि नगर देवकर के सपताहा में दो बार स्थानिय बजार लगता है जहां आसपास के 25 गाउं के ग्रामिन सब्जी लेने के लिए पहुँचते हैं जिसमें कई ऐसे गाउं के लोग रहते हैं जो नदी किनारे सित बजार सलसे नदी के उस पार होने के कारण नगर होते हुए लंबी दूरी ना तैकर शोटकट अपना कर नदी पर बनी एनिकेट को पार करते हैं गोरतलब है कि वर्तमान में कल उपरी शेतरों में खूब वर्षा वो अन्य कारण से सुरही नदी का जलस्तर एनिकेट से उपर होकर बह रहा है जिसके उपर से इन दीनों गुजरना खतरों से कम नहीं है परंतु स्थानिय नगर अंचल के लोग व ग्रामिन बंदू रोजाना ऐसी ही एनिकेट पार कर बड़ा जोखिम उठा रहे हैं जो किसी कारण वर्ष बड़ी अन्होनी हो सकती है लोग जान जोखी में डाल कर आवगमन हेतू डूबी हुई एनिकेट को पार कर रही है जिसके चलते लोग लापरवाही बरत कर एनिकेट लगातार पार कर रही है आपको बता दे कि कुछ वर्ष पूर्व ऐसे ही स्थिती में नगर के इसी सुरही नदी के अनिकेट को पार करते हुई एक बुजूर्ग व्यक्ति की बह जाने से नदी के भवर में फंसकर मोत हो गई थी इसके अलावा कई और छोटे बड़े हाथ से यहां हो चुके हैं जिसके बावजूत ना जनता स्तरक है और ना ही शासन प्रशासन जिसके कारण बड़ी दुरगटना कभी भी घट सकती है उल्यकनिय है कि सुरही नदी पर ही नगर के सिमी पुबर्ती ग्राम महो गाउं बुधवारा बासीन भोजे पारा सिंगन पूरी कोहो काबोड जैसे ब्लोग के दरजनो गाउं में एनिकट वपुल पुलिया को लोग रोजाना जलसर बढ़ने के बादी पार कर रहे हैं जो जिम्मेदार प्रशासने कधिकारियों की अंदेखी से हो रहा है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए